तो जिस तरह से आपको पता है हमने bootstrap 5 की लेक्चर सीरीज का आगाज कर दिया है, तो इस लेक्चर सीरीज का आज ये हमारा पार्ट नंबर 2 और इसके अंदर हम बात करने वाले हैं how to download and use bootstrap 5। भाई देखो, अगर किसी ने हमारा इंट्रोडक्शन लेक्चर कवर नहीं किया तो मैं रिकमेंड करूंगा कि पहले आप वो वाला लेक्चर देख लें, क्योंकि उसके अंदर हमने bootstrap 5 को डिटेल में डिस्कस किया था कि भाई bootstrap 5 क्या होता है, क्यों उसको यूज करते हैं, क्या उसकी पॉपुलैरिटी है, ये सारी चीजें हमने उसको डिस्कस किया था। तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, आप वहां से जाके हमारा पार्ट नंबर 1 देख सकते हो। तो इस लेक्चर में हम बात करते हैं how to download and use bootstrap 5। जिस तरह से मैंने आपको पिछले लेक्चर के अंदर बताया था कि bootstrap 5 को डाउनलोड करना और यूज करना बिल्कुल फ्री है, मतलब इसके लिए इसको डाउनलोड करने के लिए आपको कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं पड़ती, मतलब ये बिल्कुल ओपन सोर्स है और इसका जितना भी कोड है वो आपको इजीली इंटरनेट पे मिल जाता है, क्योंकि बूटस्ट्रैप की एक वाइड कम्युनिटी है जो कि बूटस्ट्रैप के ऊपर काम कर रही है। ठीक है, आगे चलते हैं। अब यहाँ पे देखो where to get bootstrap 5, मतलब bootstrap 5 को हम कहाँ से डाउनलोड करेंगे और उसको यूज करेंगे। तो देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, there are two ways to start using bootstrap 5 on your own website. मतलब दो तरीके हैं जिनको यूज करके आप bootstrap 5 को अपनी किसी भी वेबसाइट के अंदर यूज कर सकते हो। तो देखो पहला तरीका क्या है, download bootstrap 5 from get bootstrap dot com. मतलब अगर किसी ने बूटस्ट्रैप 3 और 4 वर्जन पढ़ा है तो वो इस वेबसाइट से वाकिफ होगा, क्योंकि बूटस्ट्रैप का कोई भी वर्जन आ जाए उसकी जितनी भी फाइल्स हैं वो हम डाउनलोड करेंगे इसी, अ, वेबसाइट के लिंक में से। ठीक है, तो हम चलते हैं इस वेबसाइट के ऊपर और वहां से बूटस्ट्रैप को डाउनलोड करते हैं। ठीक है, देखो मैं यहाँ पे गूगल क्रोम में आ गया हूँ, मैंने गूगल ओपन किया हुआ है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ठीक है, गेट बूटस्ट्रैप डॉट कॉम, यहाँ पे आपने लिखना है और एंटर करना है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो पहली पहली वेबसाइट आपको नजर आ रही होगी गेट बूटस्ट्रैप डॉट कॉम, आपने इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे देखो ये बूटस्ट्रैप की ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे ओपन हो चुकी है। और नीचे देखो आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा एक गेट स्टार्टेड का बटन है, डाउनलोड का बटन है और नीचे देखो करंट उसका वर्जन बता रहा है लेटेस्ट। लेटेस्ट वर्जन क्या है, 5, मतलब वी के बाद ये जो पहला 5 लिखा है इसका मतलब ये लेटेस्ट वर्जन है, कौन सा 5, क्योंकि इसी को देखा जाता है जो भी पहला आपके पास नंबर होता है, क्योंकि वही मेजर होता है, बाकी सारे ये माइनर्स होते हैं। ठीक है, तो देखो डाउनलोड का बटन नजर आ रहा है, आपने डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, तो जैसे ही डाउनलोड के ऊपर क्लिक करोगे देखो एक न्यू पेज ओपन हो गया और यहाँ पे देखो एक हेडिंग आपको नजर आ रही होगी कंपाइल्ड CSS and JS। इसके नीचे यहाँ पे देखो डाउनलोड का बटन आपको नजर आ रहा होगा, आपने डाउनलोड के बटन के ऊपर क्लिक करना है।
तो देखो जैसे ही मैंने डाउनलोड के बटन के ऊपर क्लिक किया, नीचे देखो एक फाइल डाउनलोड हो गई है, एक जिप फाइल डाउनलोड हो गई है जिसके अंदर बूटस्ट्रैप से रिलेटेड जितनी भी CSS files हैं और JS files हैं, क्योंकि मैंने क्या बताया था बूटस्ट्रैप एक फ्रेमवर्क है, इसकी पूरी एक लाइब्रेरी है जिसके अंदर CSS का कोड भी है, जावास्क्रिप्ट का कोड भी है, तो वो सारा मुझे इस जिप फाइल के अंदर मिल चुका है। तो देखो मैं यहाँ पे आता हूँ, इस पे क्लिक करते हैं और शो इन फोल्डर के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देखो ये हमें कहाँ ले गया, डाउनलोड्स के फोल्डर में ले गया और यहाँ पे देखो ये बूटस्ट्रैप की जिप फाइल आ चुकी है। तो इसको मैं फिलहाल यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, इस जिप फाइल को, और मैं चलता हूँ अपने कंप्यूटर के डॉक्यूमेंट्स में, ठीक है, और यहाँ पे मैं एक फोल्डर बना लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे मैं अपने फोल्डर का नाम, अपने फोल्डर का नाम मैं यहाँ पे रख देता हूँ bootstrap 5, ठीक है, और इसके अंदर, इसके अंदर मैं यहाँ पे आके उस जिप फाइल को पेस्ट करता हूँ। और अब मैं इस फाइल को एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ, राइट क्लिक करो और यहाँ पे देखो एक्सट्रैक्ट टू बूटस्ट्रैप, इसके ऊपर क्लिक करो। तो यहाँ पे देखो जैसे एक्सट्रैक्ट करोगे इस जिप फाइल का एक फोल्डर बन के आ जाएगा। इसके अंदर जाओ, देखो इसके अंदर एक और फोल्डर है, इसके अंदर जाओ और यहाँ पे देखो ये जो दो फोल्डर्स है ना, CSS और JS, हमें यही दो फोल्डर्स चाहिए। तो आप पहले इनको कॉपी कर लो, मैं इनको कॉपी करता हूँ और मैं इनको ले आता हूँ बाहर, ठीक है, जहाँ पे हमारी जिप फाइल मौजूद है। यहाँ पे आके मैं इन दोनों फाइल्स को, इन दोनों फोल्डर्स को स्टोर कर लेता हूँ। और देखो ये जो फोल्डर था और ये जो हमारे पास जिप फाइल थी, इन दोनों को मैं डिलीट कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मुझे जो फाइल्स चाहिए वो CSS और JS के फोल्डर्स के अंदर हमें मिल जाएंगी, ठीक है। देखो मैंने फोल्डर डिलीट कर दिए जो भी थे। अब देखो अब मैं CSS के फोल्डर के अंदर चलता हूँ और यहाँ पे देखो बहुत सारी फाइल्स हैं, लेकिन मुझे कौन सी फाइल चाहिए, यहाँ पे मुझे जो फाइल चाहिए उसका मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। उस फाइल का नाम है ये bootstrap.min.css। देखो आपको इसकी टाइप नजर आ रही होगी, यहाँ पे आप देख सकते हो कैस्केडिंग स्टाइल शीट डॉक्यूमेंट। तो मुझे ये वाली फाइल चाहिए और याद रहे आपने यही वाली फाइल लिंक करवानी है जिसका नाम है bootstrap.min.css। आपने ये वाली फाइल लिंक नहीं करवानी। देखो यहाँ पे एक और, अ, बूटस्ट्रैप की CSS file मौजूद है जिसका नाम है bootstrap.css। ये वाली फाइल लिंक क्यों नहीं करवानी, उसकी एक वजह तो ये है कि ये वाली जो फाइल है ना ये अनकम्प्रेस्ड है और ये वाली फाइल आपके पास कंप्रेस्ड है। मतलब देखो जिस फाइल के आगे मिन लगा हुआ है ना, मिन का मतलब है कि ये फाइल कंप्रेस्ड है और मिन की फुल फॉर्म क्या होती है, मिनीफाइड, और मिनीफाइड फाइल क्या होती है, कंप्रेस्ड होती है। तो देखो ये फाइल आपके पास अनकम्प्रेस्ड है और ये वाली फाइल आपके पास कंप्रेस्ड है। देखो कंप्रेस्ड और अनकम्प्रेस्ड में डिफरेंस क्या है कि देखो ये जो कंप्रेस्ड फाइल है, आप इसका फाइल साइज देखो, इसका फाइल साइज कितना है 201 KB। और अगर आप कंप्रेस्ड फाइल का साइज देखो, कंप्रेस फाइल का साइज क्या है 161 KB। हालांकि मैं आपको एक मजे की बात बताऊं, इन दोनों फाइल्स के अंदर CSS का सेम कोड है, मतलब एक डॉट का भी इजाफा नहीं है।
तो फिर इनके फाइल साइज में डिफरेंस क्यों है? देखो मैं आपको बताता हूं कि इनके फाइल साइज में डिफरेंस क्यों है। सबसे पहले ये जो अनकम्प्रेस फाइल है ना, जिसके आगे डॉट मिन नहीं लगा हुआ, मैं इसको नोटपैड पे ओपन करके आपको दिखाता हूँ। ठीक है, देखो मैं यहाँ पे आता हूँ, नोटपैड में इसको ओपन करते हैं। देखो मैंने इस फाइल को नोटपैड में ओपन कर दिया और देखो आपको यहाँ पे साफ-साफ नजर आ रहा होगा कि ये बूटस्ट्रैप का वर्जन क्या है, 5। तो मतलब आप इस फाइल को ओपन करके भी बूटस्ट्रैप का वर्जन मेक श्योर कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देखो ये जो बूटस्ट्रैप की फाइल है, सीएसएस फाइल, ये अनकम्प्रेस्ड है। अनकम्प्रेस्ड में क्या होता है, अनकम्प्रेस्ड के अंदर जो कोड होता है वो खुला खुला लिखा हुआ होता है। खुला खुला से मुराद कि उसके अंदर स्पेसेस भी होते हैं, लाइन ब्रेक्स भी होते हैं और कोड रीडेबल होता है। मतलब कोड यहाँ पे क्या है, रीडेबल है। देखो आपको समझ आ रहा होगा, अगर आपको सीएसएस आती है तो ये सारा कोड आपको रीडेबल है। ये अनकम्प्रेस्ड फाइल है। लेकिन अगर मैं आपको ये वाली फाइल दिखाऊं बूटस्ट्रैप डॉट मिन वाली, राइट क्लिक करते हैं, ओपन विद पे जाते हैं, नोटपैड पे मैं इसको ओपन करता हूं। तो अब यहाँ पे देखो ये भी बूटस्ट्रैप की सेम वही सीएसएस फाइल है, लेकिन आप एक चीज नोटिस करो, यहाँ पे कोड की खिचड़ी पकी हुई है। मतलब यहाँ पे देखो कोई लाइन ब्रेक्स नहीं है, कोई स्पेसेस नहीं है, मतलब सारे लाइन ब्रेक्स और स्पेसेस खत्म किए हुए हैं। देखो लाइन ब्रेक्स और स्पेसेस को इस फाइल में से खत्म कर दिया गया है, इसीलिए इस फाइल का जो साइज है वो कम है। देखो 161 और जो अनकम्प्रेस फाइल है उसका साइज है 201, क्योंकि आपको पता है ये जो हमारे पास जितने भी एक्स्ट्रा स्पेसेस होते हैं और लाइन ब्रेक्स होते हैं ये एक्स्ट्रा स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं। इसलिए आपने याद रखना है कि आपने हमेशा ही कंप्रेस फाइल का यूज करना है, आपने इसका यूज नहीं करना, ठीक है, क्योंकि इसका फाइल साइज ज्यादा है। लेकिन अगर फिर भी आप यूज करना चाह रहे हो, क्योंकि देखो ये वाली अनकम्प्रेस फाइल हम तब यूज करते हैं जब हम अपने बूटस्ट्रैप फाइल के अंदर उसकी सीएसएस के अंदर कुछ चेंजिंग्स करना चाह रहे हैं, मॉडिफिकेशन करना चाह रहे हैं, तब हम ये बूटस्ट्रैप की सीएसएस फाइल यूज करते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें कोड रीडेबल होता है, ठीक है, बाकी इसका कोड रीडेबल नहीं होता। सही है, तो मुझे यहाँ पे bootstrap.min.css वाली फाइल चाहिए। और सेम इसी तरह अगर मैं जेएस के अंदर चला जाऊं तो देखो यहाँ पे भी मुझे ये वाली फाइल मिलेगी। देखो bootstrap.min.js और यहाँ पे देखो bootstrap.js, और ये देखो ये वाली अनकम्प्रेस फाइल है और ये वाली कंप्रेस फाइल है, तो इन दोनों का आप साइज भी देख सकते हो। सही है, एक मेजर डिफरेंस आपको इसके साइज में नजर आ रहा होगा। तो यहाँ पे भी मैं कौन सी फाइल यूज करूंगा, bootstrap.min.js। तो देखो अब इन फाइल्स को मैं लिंक करवाता हूं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आ जाता हूं अपने ड्रीम वीवर में। देखो मैं यहाँ पे सॉफ्टवेयर कौन सा यूज कर रहा हूं इसकी कोडिंग के लिए, बूटस्ट्रैप की कोडिंग के लिए एडोब ड्रीम वीवर। लेकिन आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कोई भी सॉफ्टवेयर, कोई भी टेक्स्ट एडिटर यूज कर सकते हो। जिस तरह हमारे पास दूसरे भी हैं, विजुअल स्टूडियो कोड भी है, सबलाइम भी है, ब्रैकेट्स भी है, नोटपैड प्लस प्लस भी है। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा यूज करो। लेकिन मैं इस लेक्चर सीरीज के अंदर एडोब ड्रीम वीवर यूज करूंगा और ड्रीम वीवर का मैं कौन सा वर्जन यूज कर रहा हूँ, 2019। तो अगर आपको 2019 चाहिए, ये वाला सॉफ्टवेयर चाहिए, तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो, मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा।
या फिर इस सॉफ्टवेयर का जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो देखो अब यहाँ पे आता हूँ, मैं एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ, ठीक है। देखो फाइल में गया, न्यू पे गया और यहाँ पे देखो एचटीएमएल फाइल मुझे यहाँ से सिलेक्ट करनी है, क्रिएट पे क्लिक करते हैं, ठीक है। तो देखो मैंने न्यू एचटीएमएल फाइल बनाई, तो देखो जो बेसिक कोड होता है एचटीएमएल का वो पहले से हमारे पास आ चुका है। इस फाइल को सेव करते हैं। इस फाइल को मैं सेव कहाँ पे करूंगा, देखो डॉक्यूमेंट्स के अंदर मैंने यहाँ पे एक फोल्डर बनाया था bootstrap 5 के नाम से, देखो आपको नजर आ रहा होगा, और इसी के अंदर वो जो बूटस्ट्रैप की फाइल्स थे, फोल्डर्स थे सीएसएस और जेएस के, वो मैंने यहीं पे रखे हुए हैं। तो देखो मैं इस फाइल का नाम रखता हूँ, फॉर एग्जाम्पल ये जो पहली फाइल है इसका मैं क्या नाम रख रहा हूँ, इंडेक्स। और जैसे ही मैं सेव पे क्लिक करूंगा तो ऑटोमेटिक इसके आगे एक्सटेंशन भी लग जाएगी, क्योंकि मैंने यहाँ पे देखो एचटीएमएल फाइल ही उठाई थी, फाइल में जाके न्यू पे जाके मैंने एचटीएमएल फाइल उठाई थी, इसलिए उसने सेव करते हुए ऑटोमेटिक डॉट एचटीएमएल लगा दिया। तो देखो यहाँ पे आके मैं अनटाइटल्ड डॉक्यूमेंट यहाँ से जो लिखा हुआ है टाइटल में वो हटा देता हूँ और यहाँ पे मैं सिंपल लिख देता हूँ इंट्रो bootstrap 5, ठीक है। और अब सबसे पहले मैं हेड के अंदर अपनी सीएसएस की फाइल, बूटस्ट्रैप की सीएसएस की फाइल लिंक करवाता हूँ। तो देखो लिंक लिखो और टैब का बटन प्रेस करो, ठीक है। देखो ये आ गया आपके पास इसका पूरा कोड, लिंक का टैग। अब एचआरईएफ के अंदर यहाँ पे देखो मैं सीएसएस में जाता हूँ और सीएसएस के अंदर मुझे कौन सी फाइल चाहिए, यहाँ पे देखो bootstrap.min.css, ये वाली फाइल चाहिए, इसको लिंक करवा लिया, क्योंकि देखो इसी फाइल के अंदर बूटस्ट्रैप की वो जो बनी बनाई क्लासेस हैं वो सारी इसके अंदर मौजूद हैं। और देखो मैंने आपको बताया था ना कि बूटस्ट्रैप को यूज करके हम क्या कर सकते हैं, रिस्पॉन्सिव वेबसाइट बना सकते हैं, और रिस्पॉन्सिव के लिए सीएसएस के अंदर हम कॉन्सेप्ट यूज करते हैं मीडिया क्यूरीज का। तो वो जो मीडिया क्यूरीज का जितना भी कोड है वो सीएसएस ने ऑलरेडी यहाँ पे करके रखा हुआ है, मतलब हमें मीडिया क्यूरीज का कॉन्सेप्ट खुद से अप्लाई करने की जरूरत नहीं है। हम जस्ट बूटस्ट्रैप की बनी बनाई क्लासेस अपने एचटीएमएल एलिमेंट्स के ऊपर अप्लाई करेंगे और हमें उसका रिजल्ट मिल जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने सीएसएस की फाइल लिंक करवा ली और नीचे आ जाओ, यहाँ पे मैं अब स्क्रिप्ट का टैग ओपन करता हूँ और यहाँ पे वो जो बूटस्ट्रैप की जावास्क्रिप्ट की फाइल थी उसका एड्रेस मैं यहाँ पे सोर्स के एट्रीब्यूट में दे देता हूँ। जेएस में चलते हैं और यहाँ देखो ये वाली फाइल, ठीक है, आपको नजर आ रही होगी bootstrap.min.js, सही है। तो ये भी मैंने यहाँ पे लिंक करवा ली बस। लेकिन देखो अगर किसी ने बूटस्ट्रैप 3 और 4 वर्जन पढ़ा हुआ है तो आपको याद होगा कि हम इसके साथ साथ एक jQuery की फाइल भी ऐड करवाते थे, लेकिन bootstrap 5 के अंदर jQuery की हमें जरूरत नहीं है, क्योंकि bootstrap 5 में jQuery की सपोर्ट खत्म कर दी गई है। लेकिन अगर आप jQuery को किसी और पर्पस के लिए यूज करना चाह रहे हो तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हो। और अब अगर मैं चेक करूं कि ये वाली फाइल बिल्कुल सही तरह से लिंक हुई है या नहीं हुई, तो उसके लिए मैं क्या करता हूं, मैं यहाँ पे एक पैराग्राफ बनाता हूं और यहाँ पे मैं कह देता हूं वेलकम टू bootstrap 5, ठीक है। और क्लास का एट्रीब्यूट ओपन करने के बाद मैं यहाँ पे बूटस्ट्रैप की एक क्लास अप्लाई करता हूँ टेक्स्ट सेंटर। देखो ये टेक्स्ट सेंटर की बूटस्ट्रैप में बिल्ट इन क्लास मौजूद है जिसका काम क्या है, हमारे टेक्स्ट को सेंटर में लेके आना, ठीक है। तो देखो अभी अगर मैं इस फाइल को मतलब इस क्लास एट्रीब्यूट को यहाँ से हटाऊं और सिंपल इसको यहीं पे सेव करके इसका आउटपुट आपको दिखाऊं, तो देखो मैं चलता हूं यहाँ पे bootstrap 5 में। तो देखो मैं यहाँ पे आता हूँ और ये जो इंडेक्स फाइल है मैं इसको रन करता हूँ। यहाँ पे देखो अभी ये कहाँ पे आपको नजर आ रहा है, ये आपको नजर आ रहा है लेफ्ट साइड पे। लेकिन जैसे ही मैं इसके ऊपर ये वाली जो मैंने अप्लाई की थी, कौन सी बूटस्ट्रैप की क्लास, टेक्स्ट सेंटर, इसको सेव करता हूं और यहाँ पे आके F5 करके रिफ्रेश करता हूं, तो ये देखो ये कहाँ पे आ गया, हमारा टेक्स्ट ऑटोमेटिक सेंटर में आ गया। और इसको सेंटर में लाने का काम किसने किया, बूटस्ट्रैप की क्लास टेक्स्ट सेंटर ने। इसका मतलब हमारे पास जो बूटस्ट्रैप है वो बिल्कुल सही तरह से ऐड हो चुकी है। लेकिन अब अगर आप यहाँ पे आओ, लेकिन देखो मैंने तो आपको यहाँ पे बताया कि हमारे पास बूटस्ट्रैप को डाउनलोड और यूज करने के दो तरीके हैं। तो पहला तरीका तो मैंने आपको बता दिया, दूसरा तरीका कौन सा है, यहाँ पे देखो include bootstrap 5 from a CDN। अब देखो सीडीएन मतलब कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क। भाई देखो अभी मैंने क्या किया था पहले स्टेप में कि मैं bootstrap 5 की वेबसाइट पे गया, वहां से मैंने बूटस्ट्रैप की फाइल्स डाउनलोड की, उसको मैंने अपने फोल्डर में रखा, वेबसाइट के फोल्डर में रखा और वहीं से मैंने उन फाइल्स का एड्रेस दे दिया अपने वेब पेज के अंदर। लेकिन यहाँ पे देखो, यहाँ पे बात कर रहा है bootstrap 5 के सीडीएन की। सीडीएन मतलब सीडीएन के केस में मुझे बूटस्ट्रैप की जो फाइल्स हैं वो डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। मतलब सीडीएन का मतलब कि bootstrap 5 की जो फाइल्स है ना वो इंटरनेट के किसी सर्वर के ऊपर मौजूद है, मतलब किसी वेबसाइट पे मौजूद है, और मैं वहां से डायरेक्ट उसको शेयर कर लूंगा अपनी वेबसाइट के अंदर, मतलब मैं उसका लिंक शेयर कर लूंगा। तो जब मैं लिंक शेयर कर लूंगा इसका मतलब मुझे bootstrap 5 की वेबसाइट में से बूटस्ट्रैप की फाइल्स डाउनलोड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो सीडीएन किस तरह से आप अप्लाई करते हो वो तरीका भी मैं आपको बता देता हूं। तो देखो आपने दोबारा जाना है उसी वेबसाइट पे, ठीक है, जहां से हमने अभी अपनी बूटस्ट्रैप की फाइल्स डाउनलोड की थी। देखो ये जो हेडिंग आपको नजर आ रही है कंपाइल्ड सीएसएस एंड जेएस, इसी के नीचे आप आ जाओ स्क्रॉल करके। यहाँ पे देखो आपको एक हेडिंग नजर आ रही होगी सीडीएन विया जेएस डिलीवर, ठीक है। तो आप नीचे आओ थोड़ा सा, यहाँ पे देखो यहाँ पे आपको एक लिंक नजर आ रहा होगा, ठीक है। ये देखो ये लिंक कौन सा है बेसिकली, यहाँ पे आप देखो bootstrap min dot C S S। और एक चीज नोटिस करो, ये जो फाइल है bootstrap dot min dot C S S ये कहाँ पे रखी हुई है, यहाँ पे देखो ये इस वेबसाइट के ऊपर रखी हुई है। मतलब, मतलब मैं इस वेबसाइट से डायरेक्ट इस फाइल को शेयर करूंगा अपनी वेबसाइट में। तो आपने क्या करना है, ये जो लिंक है आप यहाँ से कॉपी कर लो, या फिर देखो आपको यहाँ पे कॉपी का बटन नजर आ रहा होगा, आप कॉपी के बटन पे क्लिक करो और नीचे आ जाओ, ठीक है। यहाँ पे देखो अब ये वाली जो फाइल है, ठीक है, इसको मैं कमेंट करता हूँ और ये जो सीडीएन मैंने कॉपी किया है वो मैं यहाँ पे आके पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। लेकिन ये देखो ये जो दूसरा सीडीएन है स्क्रिप्ट वाला, इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ क्योंकि इसकी मुझे जरूरत नहीं है, क्योंकि ये सीडीएन अभी कौन सा है, यहाँ पे देखो bootstrap dot bundle dot min dot G S, ठीक है। तो मैं इसको फिलहाल यहाँ से हटाता हूँ, ठीक है। और अब मुझे इसकी जावास्क्रिप्ट की फाइल चाहिए तो वो भी आप देखो नीचे आ जाओ, यहाँ पे देखो ये आपको जावास्क्रिप्ट की फाइल नजर आ रही होगी, देखो जिसका क्या नाम है bootstrap.min.js, और इसके ऊपर एक और फाइल है popper.min.js, इसकी हमें फिलहाल जरूरत नहीं है। तो फिलहाल यहाँ से देखो मैं इसको कॉपी करता हूँ, कॉपी करते हैं और दोबारा यहाँ पे आते हैं। और अब देखो अपनी मैं स्क्रिप्ट फाइल, स्क्रिप्ट फाइल मैं यहाँ पे कमेंट करता हूँ, ठीक है, और मैं यहाँ पे आता हूँ और ये जो मैंने CDN कॉपी किया था इसको मैं यहाँ पे आके पेस्ट कर देता हूँ। और ये जो पहली वाली स्क्रिप्ट की फाइल है जिसके अंदर popper.min.js है, इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ। और देखो ये मैंने कौन सी फाइल लिंक करवाई हुई है, इसका नाम आप देख लो bootstrap.min.js, ठीक है, यहाँ पे देख लो मैं हाईलाइट कर लेता हूँ। और देखो दोनों फाइल्स के CDN मैंने ऐड कर दिए हैं। अब अगर मैं आपको अपने ब्राउजर पे लेके चलूं और यहाँ पे देखो, अब अगर मैं यहाँ पे आके रिफ्रेश करता हूँ इस पेज को तो देखो सेम रिजल्ट आपको नजर आ रहा है। मतलब देखो अगर आप फाइल्स डाउनलोड करके ऐड करवाते हो अपनी वेबसाइट में या उनके CDN आप ऐड करवाते हो तो देखो डिफरेंस कोई नहीं है, ठीक है, रिजल्ट आपको सेम मिल रहा है। लेकिन डिफरेंस है क्या इन दोनों में, ये मैं आपको बताता हूँ। देखो ये जो पहला तरीका था ना जिसके अंदर हमने बूटस्ट्रैप की वेबसाइट में से बूटस्ट्रैप की फाइल्स को डाउनलोड किया था और फिर लिंक करवाया था, इससे फायदा ये है कि भाई अगर आपके पास इंटरनेट अवेलेबल नहीं होता तब भी आपके पास ये पहला वाला जो स्टेप था इसको यूज करके आप काम कर सकते हो बूटस्ट्रैप के ऊपर। मतलब अगर आपका इंटरनेट नहीं चल रहा, आप ऑफलाइन हो, तो ये जो पहला स्टेप है ये ऑफलाइन कहलाता है, मतलब इसमें आपको इंटरनेट की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन अगर आप अपनी वेबसाइट में बूटस्ट्रैप का CDN लगा रहे हो तो उसके लिए आपको लाजमी ऑनलाइन रहना पड़ता है, मतलब इंटरनेट आपका लाजमी कनेक्ट होना चाहिए, क्योंकि ये फाइल्स डायरेक्टली कहाँ से आ रही हैं, किसी वेबसाइट में से आ रही हैं, मतलब किसी सर्वर में से आ रही हैं, तो आपने लाजमी इंटरनेट से कनेक्ट रहना है, तभी आप CDN से बूटस्ट्रैप का डेटा एक्सट्रैक्ट कर पाओगे। तो पहला तरीका आपके पास ऑफलाइन है और दूसरा तरीका आपके पास ऑनलाइन है। लेकिन जो प्रोफेशनल तरीका है वो होता है आपके पास CDN, क्योंकि भाई देखो जब हम वेबसाइट किसी क्लाइंट के लिए बना रहे हैं तो वेबसाइट हमें इंटरनेट पे ही अपलोड करनी है ना, और ये जो CDN है ये भी इंटरनेट पे ही मौजूद है। तो अगर आपकी वेबसाइट नहीं चलेगी, मतलब अगर इंटरनेट नहीं होगा और अगर आपकी वेबसाइट नहीं चलेगी तो ये CDN भी ऑब्वियस सी बात है काम नहीं करेगा। तो ये है दोनों में डिफरेंस। तो आप कौन सा यूज करना चाहते हो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। फिर आगे चलते हैं, यहाँ पे देखो bootstrap 5 CDN की बात कर रहा है। अब देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, if you don't want to download and host bootstrap 5 yourself you can include it from a CDN content delivery network. मतलब यहाँ पे यही कह रहा है कि भाई अगर आप बूटस्ट्रैप की फाइल्स को खुद से डाउनलोड और होस्ट नहीं करना चाह रहे तो आप क्या कर सकते हो, आप बूटस्ट्रैप का CDN उठा सकते हो। तो CDN भी आप कहाँ से उठाओगे, getbootstrap.com की वेबसाइट से उठाओगे। फिर देखो नेक्स्ट पॉइंट, यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, JS deliver provide CDN support for Bootstrap CSS and JavaScript. देखो getbootstrap.com में हम नीचे गए थे, वहां पे लिखा हुआ था JS deliver, ठीक है, तो उसी का मैंने CDN use किया है। मतलब वो जो बूटस्ट्रैप की फाइल्स हैं वो हमने कहाँ से उठाई हैं, jsdeliver.com से उठाई हैं। अगर मैं आपको यहाँ दिखाऊं, ठीक है, देखो यहाँ आते हैं और यहाँ देखो, ये आपको नजर आ रहा होगा jsdeliver.net, इन्हीं के ऊपर हमारी ये फाइल्स रखी हुई हैं और वहीं से मैंने इनको उठाया है, ठीक है। तो एक इसका ये पॉइंट है। फिर आगे चलते हैं। <clears throat> अब देखो, अब यहाँ पे क्या कह रहा है, use of JavaScript in Bootstrap, मतलब बूटस्ट्रैप के अंदर जावास्क्रिप्ट का क्या यूज है। भाई देखो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट यूज है, मैं आपको कुछ फ्यूचर की बातें बता देता हूँ। भाई देखो, हम ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाएंगे और जब भी हम ड्रॉप डाउन लिस्ट बूटस्ट्रैप के थ्रू बनाते हैं और जब भी हम ड्रॉप डाउन लिस्ट पे क्लिक करते हैं, मतलब ड्रॉप डाउन बटन होता है उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो नीचे एक लिस्ट ओपन हो जाती है। तो जब हम क्लिक करेंगे तो उसका जो क्लिक इवेंट है, जो क्लिक मेथड होता है, उसका कोड हम कहाँ से लेते हैं, जावास्क्रिप्ट की फाइल में से लेते हैं। फिर जो हमारे इमेज स्लाइडर्स होते हैं, जिसको बूटस्ट्रैप में इमेज कैरोजल कहा जाता है, तो वो एक इमेज से दूसरी इमेज पे मूव कैसे होते हैं, वो भी जावास्क्रिप्ट के कोड की मदद से होते हैं। मतलब और भी बहुत सारी चीजें हैं बूटस्ट्रैप के अंदर जिनके अंदर जावास्क्रिप्ट इन्वॉल्व होती है। तो यहाँ पे देखो क्या कह रहा है, bootstrap 5 use JavaScript for different components. मतलब यहाँ पे कह रहा है कि bootstrap 5 जो है वो जावास्क्रिप्ट को यूज करती है अलग-अलग कंपोनेंट्स के लिए। भाई देखो बूटस्ट्रैप में कंपोनेंट्स हैं जैसे कि मॉडल्स, एक पॉपअप होता है, टूल टिप्स, पॉप ओवर्स एक्सेट्रा, और भी बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं जिस तरह मैंने बताया इमेज कैरोजल्स हैं और भी बहुत सारी चीजें हैं जिसके अंदर जावास्क्रिप्ट का कॉन्सेप्ट यूज होता है। मतलब अगर आप जावास्क्रिप्ट ऐड नहीं करते तो ये जो कॉन्सेप्ट आपको बता रहे हैं ना एग्जाम्पल में, आप इनके साथ काम नहीं कर सकते क्योंकि इनके लिए जावास्क्रिप्ट लाजमी रिक्वायर्ड है। तो यहाँ पे यही कह रहा है, however if you just use the CSS part of Bootstrap you don't need them. मतलब यहाँ पे यही कह रहा है कि भाई अगर आप ये सारी चीजें यूज नहीं कर रहे अपनी वेबसाइट में और सिंपल क्लासेस ही यूज कर रहे हो, तब आपको जावास्क्रिप्ट की फाइल ऐड करने की जरूरत नहीं है, तब आप सिर्फ bootstrap.min.css के थ्रू भी काम कर सकते हो। तो ये था आज का हमारा पार्ट नंबर 2 जिसके अंदर हमने देखा how to download and use bootstrap 5। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरा चैनल लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे अपनी दुआ में याद रखिए। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।